तो सब्सक्राइब करें चैप्टर करना नाल दो पी ब्लॉक एलिमेंट्स पी ब्लॉक एलिमेंट्स पी ब्लॉक एलिमेंट्स टीक है और टॉपिक क्या रहेगा गुरुप नमबर 18 गुरुप आपके लुप एटी पुर्णबर 18 पुर्णबर एटीव एए इसके फिजिकल टिक है फिजिकल एंड कैमिकल प्रॉपषेटी पुझेगी पुरुप नुपर एटीव देखते हैं ऐसे बहुत च्छोटा सा बचावा देखिछा अगर अभी हो जाए तो अभी करेंगे नहीं त अब चैट से हटके इधर आजब रहा हम लोग बात करने किसी गुरूप नमबर एटीन तो मैं यहां पर लिग देता हूं हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं गुरूप एटीन को हम लोग किस नाम से जानते हैं फिर नाम से नहीं जानते हैं लोग नोबल गैसे बोलते हैं अब ऐसा क्यों है तो में बताते हैं आपको पहले तो बताते हैं इसके अंतर कौन से एलिमेंट्स एक बच्चे ने लिखके बताए विदा कौन है है और आपके बासर ठाल मों क्या हूं है तो इन में से सबसे पेहले विदियों इसे तोर रगदो डोकर यह है क्या है यह पार रेडियो एक्टिविए हैं रेडियों निमित हैं अब हो रैडियेशन को कंटीनिव करते रहते हैं और मैटम कि उन्य पारी में नहीं पता था और उसे वर उन्हें नोबल गैसे बोला जाता है इन्हें पहले इन्हें नहीं बोलते थे इसलिए इसलिए नहीं पाए गए मतलब जो आपके गुर्प नमबर एटीन है इनके कंपाउंड पाए ही नहीं गए जब इनके कंपाउंड पाए ही नहीं कर रही है तो मोरल आपके पाद जितने भी नोबल गैसे वह सब्क्राइब हा थीक है थीक है लाइफ के निंट करो तुम लोगाज आज आज आजब पूछे तो बताना ठीके इत्रा वह ब्लकुर सबीक्ता कि आपके वी बता रखी थी कि हमने क्या बता रखा था कि जो आपके ही टिंव इन को इनहीं नहीं बोला जाता है रिक्ة कि इन सब गैसस को हम लोग सारी बोलते है इन सबंट्सक्रोण बोलते हैं नोबल गैसे इनट गैसे स्टार्टिंग की तीन ही है याद रखना कौन सी लियुम और समझ गया क्योंकि इन ही तीनों के हमें नेचर में कोई भी कंपॉण नहीं मिले तो यह इनट है बचे हुए क्रिप्टाउं जिन्हों के कंपॉण पाए गए तो यह कैसे है यह आपके नोबल तो है नोबल का मतलब जिनका अक्टेट कंप्लीट है बड़ वह इनट गैसे के टेगरी में नहीं आए इसके वाद आप क्या करोगे सब सब पहले आप देखोंगे जर्नल एलेक्ट्रॉनिक आपके नहीं की निया पहले डालो जर्नल एलेक्ट्रॉनिक का अब जर्नल एक्ट्रॉनिक का अब बात करें तो क्या होता जर्नल एलेक्ट्रॉनिक का इनका बटा एनस टू एक्स बिल्कुल सब्सक्राइब एंका जर्नल एलेक्ट्रॉनिक कांफिधेशन होता है जर्नल एलेक्ट्रॉनिक कांफिग्रेशन वहता है एक्सपमुलियुम् तो इसका कितना लिगोगे सिरफ बनेश्टू समझ गए इससे हमें यह पता चलता है कि जो हीलियम है वह एक एस ब्लॉक है कि नहीं है बताओ तो ज्यांट रखना क्यूंकि आउटर मोश एलेक्ट्रोंस में आ रहा है इसलिए एक स ब्लॉक एलिमेंट है कि क्या है एस ब्लॉक एलिमेंट ना कि फी ब्लॉक एलिमेंट ठीक है याद रखना आपको जो एक बार कोश्चन पूछा गया था कि एस ब्लॉक में कितने एलिमेंट है एस ब्लॉक के अंदर जब तुम गिन होगे तो तुम्हारे तेरा निकल के आएंगे ठीक है कैसे लोकरी लेते हैं एक बाट जल्दी से फटा फटा देखो बिटा की रूबी से और इदर बेटा मांगे कार सेंट्रो बाप राजी गिन लोग एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा तो तेरा यह और एक आपका हीलियम कितने होगे टोटल चौदा तो इसका अंसर सही क्या है फॉर्टीन इस दराइट आंसर ठीक है क्योंकि है इतना अगर हम आप से बोलें कि इलेक्ट्रॉन गेन इंथल्पी के बारे में क्या कहना है इलेक को गेन करने के हितमे होंगे विटा नहीं कि इनके पास और लड़ी बहुत सारे इलेक्ट्रॉन है तो इनकी इलेक्ट्रॉन गेन इंथल्पी जो होती है वो पॉजिटिव होती है मतलब अगर आपको इने लेक्ट्रॉन देना ही पड़ गया तो आपको बहुत जादा बॉटम की तरफ जाओगे अगर आप टॉप टू बॉटम जाओगे तो आपका जो इलेक्ट्रो निगेटिविटी है वह आपका डिक्रीज हो जाएगा ठीक है तो लिखो इतना जली से इसके बाद यहाँ पे एक एक पॉइंट टॉमिक रेडिया तो टॉप टॉटम आने प बढ़ते हैं तो क्या होगा बढ़ेगी क्योंकि आपके नंबर ऑफ शेल जो होते हैं वह भी आपके इंक्रीज होते हैं इसका मतलब यह हुआ डिसे आपके बास एक नूपलेस है इस पर एक मान के चलो एस एक शेल है दूसरा नूपलेस पर एक और एक दो शेल है तो और होगे सबका है अगार इतना सबका हो गया तो अप फिर से क्या घरते हैं एक बार सारे ऐलिमेंट को फिर से लिए आप क्या करें एक बार एलिमेंट्स को फिर से लिखें अब देखो यहां पर क्या लिखने जा रहे हैं यह आपने शाहिद अभी तक में सुनाओंगा करते हैं यहां और नियॉन जो दें विटा यह क्लैथरेट का फॉर्मेशन नहीं करते हैं इसके बाद बचे यह क्या करते हैं यह फॉर्म करते हैं अब जरा यहां पर एक हैडिंग डालो उसके बारे में कुछ लिख लो Hi है क्लेथरेट के बारे में कुछ बाते लिखनी सबसें पनेगी जिसलिए अब पेली बात तो कर्णोपर oh किस नाम से जानते हैं तो यहां पर लिख लो और सो जो आज फो नेन इस नोँवाइज केज कंपॉओं और सेज़ कंपॉउंड सेज़ कंपॉड या एज़िया गाले वाइज रुट हो दो एक्सेकर दो पर नहीं कि देखो होता क्या है आपने पढ़ी है आपको पता है कि जो अटम होते हैं उनके उनके बीच में थोड़ा थोड़ा गैप होता होता है और इस गैप को वाइड के नाम से जानते हैं यह भी आपको पता होगा तो अगर जो भी आपकी इनट गैसे वह किसी भी क्रिश्टल के इस जो वेकेंट इस इसमें जाके बैठ जाएंगी तो वह एक केज कंपाउंड बनाएंगी केज का मतलब जैसे की पंग्शी वगरा नहीं इस पिंजरे में रखे जाते हैं इस टाइप का कुछ देखो ऐसा ऐसा कंपाउंड बनाएंगे इस टाइप का कोई एस इस इस पेस में जो आपकी इनट गैसे जाते हैं और बैटने के बाद क्या करते हैं एक केज कंपाउंड का इस लिए लिखावा है आर नो आउल्सो नोन ऐस एज कंपाउंड ठीक है इसे ब्रैकेट में अगे लिखो आर प्लेट्रेट्स आर कंपाउंड कंपाउंड ओफ नोबल गैसे आफ नोबल आफ नोबल गैसे इन विच in which they are trapped they are they are trapped within cavities within cavities of cavities of crystal इक यह लिखा हो बाइव नूबल गैसे इन विच दे आट प्रेप्ट विद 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 गैटी जब विद विद गैटी साथ क्रिस्टर्ण टीक लिखो आफ चर्ष न लेट इस ऑफ असर थैंक इन और गेनिक सब्सटेंसेंस इन और गेनिक सब्सक्राइब कर नहीं करते हैं और बचे वह इतने बिया वह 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 सब पर्टें है कि इतना नोट कर लिए समने मिटा अब मेरी बास सुनो अगर हम लोग ग्रूप नमबर 18 के अलिमेंट को पहले इनर्ट गैस बोलते तो बाद में इनर्ट गैस नहीं बोलते होंगे तो इसका कुछ ना कुछ तो रीजन है इसका रीजन यह रहा होगा कि पहले कोई नहीं पाया इसका कोई नेचर में एक्जिस्ट कर गया होगा तो रहे यह बहुत इसका मतलब क्या हुआ कि हए नहीं नहीं करते है यह पहले आपके घुर्ण पांट नहीं पाया गया तो इसका मतलब इनकी पाया गया था एक टाम के बाद इनके पाइब लिने लगे तो वह पहला कौन सा था वही आपको लिखा रहें ठीक है तो आप लिखो यह देखो लिखो फ्रस्ट वर्स नोबल गैस कंपस्ट पर्छ नोबल गैस कंपाउंड परिपेड गया जो बनाया गया जो की पाया गया जा वो फिर्ट नोबल गैस मपाउन था इसा पहले गोला यह आता था तो अगर और आप से पूछा जाता है कि पहला इनर्ट गैस कंपाउंड कौन सा था तो यह हो गया कहां से मिला तो यह तो यह पहला कंपाउंड है है जो मिला किससे ओटू पीटी एफ 6 से मिला अब तुमसे कोशन पुछा जाता है कि क्यों मिला क्या ऐसा रीजन है कि O2PTF6 से हम लोगोंने XZPTF6 का formation कर लिया देखो कहने का मतलब यह कह रहा है हम कि भया जो आपका O2PTF6 है इससे हमने Zenon की reaction कराई और हमें XZPTF6 मिल गया XZPTF6 मिल गया तो क्यों मिल गया में बात यह है कि क्यों मिला तो देखो हम तो में मताते हैं इसका reason जो आपका O2PTF6 है हमने जब इसे हीट कराया तो हमें बिटा O2PTF6 अलग चला गया प्लस का आपका PTF6 निगेटिव अलग मिल गया हमने इसकी जब फर्दर इसन बिटा Zenon से कर आई तो हमें XZPTF6 मिल गया XZPTF6 कर लो भई आपना आपना इस इन ओटो एंड एटी प्रतिवा किस चीज की सिमिलाइटी बिल्कुल सही आपने पता है बड़ किस बात की से इनकी आइनाजेशन एनर्जी किसे समझें इन में जो आइनाजेशन एनर्जी थी वह सेम थी मेरी बास सुनो अगर आप सब लाए कि ओटू-पी-टू-एप-शिज, एकज पी-टी-एप, जीनों ने ओटू को रिप्लेस क्यों करा क्यों कि जीनों की और ओटू की आइनाजेशन एनर्जी एप्रोक्सिमेटली बीफल समझें अगर तुमसे कोई पूछे कि O2P2F6 O2P2F6 जो है उससे एकजी P2F6 कैसे बना क्यों बना तो उसका रीजन क्या है उसका रीजन से पितना है कि आपका जो जिनोन है और आपका जो ऑक्सीजन है इनकी आइनाइजेशन एनर्जी जो है वह एप्रॉक्सीमेटली क्या है इक्वा तो इसका रीजन यहां पर लिखो जो इसमें लिखो जो बाटलेट थे आपके बाटलेट नोटिस डैट इस डैट एक वाटलेट नोटिस डैट था आप आइनाजेशन एनर्जी इस बाटलेट नोटिस दा आइनाजेशन इस अपर ओटू कितनी थी ओटू के लिए 1175 किलो जूल पर मौ एक एक किलो जूल मोल इन्वर्स वाज आइनाजेशन एनर्जी ओटू कितनी थी 1170 किलो जूल मोल इन्वर्स तो आप एक चीज़ दें प्यार ओटू की जो आइनाजेशन एनर्जी कितनी थी इस वजए से क्या हुआ कि जीनाजेशन जो था उसने ओटू को तुम्हें रिप्लेस कर दिया ठीक है तो इसलिए कर रहा है सीधी सिवा ठीक है लेग लेना बैटा यहां पर एक पॉइंट और लिग लो जो यह कंपाउंड है इस अब बात आपको समझ में आई कि जो ग्रूप नमबर एटीन के एलिमेंट है उन्हें लोग इनर्ट गैसे ना बोलके नोबल गैसे क्यों बोलने लगे क्या इतना क्लियर हुआ इस इतना नोट करो फटा फटा फट ओके जल्दी करो सब्लों पिटा अबड़े आगें वो गया सुपका ये सब्सेंड़ सब्सेंड़ तीट्रें है तो इस बताद असना इस इस ओफटीव में और रहाए इन कर लोग को आदे पिटांविंटें शूपका इसमयो अधिंड़ के आए अनक्यों अधिश्य का रहाए अदु प्डेंी अधिड़ आप है डिंग डालो डियक्शन ऑफ जी नॉन हमें रियक्शन देखने जिनॉन की पूछ देखो रियक्शन ऑफ जी नॉन की कुछ रियक्शन सब्जेक्ट और इनमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रिक्शन है मिटा हाइडोलीस जो हाइडोलीस वाले भी रिक्शन लिखेंगे उन्हें आप बिल्कुर रट लेना कि वह आप लिए बहुत ही इंपॉर्टन नहीं पड़ और इसमें क्या वन लेंगे वन रेश्यो इसमें एक मोल और पांच मोल और इसमें आपका एक मोल और आपका 20 मोल सब्सक्राइब सब्सक्राइब और प्रोड़क्ट फॉर्म और प्रोड़क्ट और प्रोड़क्ट और प्रिस्ट्लाइब और लेखो एंड रेडली अंडर वो अब बहुत ही जल्दी इनका है यह है कि यह जीनॉन के फ्लोराइड जीनॉन व्लोराइड है अब अगर इनकी होती है तो कैसे होगी ठीक है तो एक एक करके तीनों की देख लेगते हैं तो पहले आप डालो आइडू लिसेज ऑफ एक्जी एप सिक्स सबसे पहले एक देखते हैं क्या होगा हम जैसे बताते हैं आप याद रखती जाना या फिर याद भी नहीं करना लिए बाद सुनों पहले तो एक चीज़ा यहां पर जीना इंवांट एक्शन है फ्रक्टू सब्सक्राइब और तीनों बाद एक इप टूंट यहां पर यहां पर फ्टू पांच पर टुन लिए फ्टू पर इप्फ क्रिस्टलाइन के बाद क्या लिखा था इसके बाल लि है अधिक्र न स्थैस्ट चुलत तो जब आप एक्जी एक्षिक्स की रीक्षिण वॉटर से करा होगी तो होगा क्या जब आप एक्षिक्स की रिख्षिन वॉटर से कराओ वॉटर से करा दो तो यहां पर दिख रहे हैं आपको यहां से और यहां से कितने बचेंगे बचार और एक कैसा होता है मतलब दो ऑक्सिजन एटम को हटाओंगे तो कितने आएंगे एक यहां पर क्या जाएगा आपने दो अभी आपने आपने दो इस करा सकते तो फिर से यहां से निकलेंगे पिर से मानिस का डूह निकलेंगा बता विच्व फ्टू अब पता गया विच्ट एक्षियो एक्षी ओटू एफटू यह बनेगा बनेगा यह नियहां निकाले तो यहां से निकले दूँने की Here पर दो कि यहां पर लेखे निकाले क्या बनेगा बताओ तो नहीं लग रही ना आसानी से कर सकते हो ठीक है तो एसे में याद करने वाला इस इस नहीं है ठीक है चाल आप क्या करो अब आप क्या करो बटा एक जी एफ फॉर की एट लिस खराओ ठीक है यह वह बोलने कि आसान इतना कोई तब नहीं है तुम इस पर याद करने जैसे बुछ भी नहीं है आप हैंडिंग डालो है डूलिस इस आफ अधिजी एफ फोर की अधिश्व देख लिए अधिश्व देख लिए हैं अधिश्व कराएंगे इस एक जी एफ और इसकी श्रॉट पर आप किसे कराओगे एश्टू और यार यह इंप्और तुमाटे लिए ठीक है क्या पर एक्सेस्ट लेते हैं इसे इसमें क्या क्या बनता है लिख लो इसमें आपका एक एक जी निकलता है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर इसी लिए सारे ठीक है और लास्ट वाले का बिल कॉंप्लेट्ली अप्सिलेशन करके सिर्फ बचा लेते हैं ऐसे आप फड़ी क्या डालोगे यहां पर डाले रहेंडिंग फिक है आइड्रो लिससे आफ एक जी एफ टू ठीक है एक्जेप्टू को तुम कर आओगे तो हम यहां आगर एक जी एक टू ठीक है अगर हम इसकी हाइड्रो लिसस करा दें फर एक जांपल क्या बनता है जेक्छ नेगा इस लगनेगे इन जल्दी से कि अगर इतना हो गया तो चलते हैं अपने next topic ठीक है अब आप हीटिंग नालो reaction off किसी का अगर रह गया बटा नोट कर लो ठीक है ऐसा नहीं कि छोड़ देना जल्दवाजी में कुम भागे नी जरूत नहीं है आराम से नोट कर लो किसी का रहे गया तो screenshot लो या फिर नोट करना तो नोट करो कोई दिल्दवाजी ठीक है अब एंटिंग लालो reaction of reaction of xenon tetrafluoride f l u o f l u o r i d e reaction of xenon tetrafluoride क्या है कि आपको अलग लग रिएक्शन करानी कि किस्ते किस्ते करानी पहला अगर आप से नॉर्मली क्या करो कर दो दूसरा अगर में इसके रिक्शन में इंजीन से करा दें तीसरा अगर में इसके रिक्शन किस्ते करादें सब्सक्राइब सिलिका सब्सक्राइब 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 और प्लस यहां से फ्लोरीन निकल जाएगी अच्छा दूसरी बात अगर आपने एसके बेंजीन करा देट फ्लोरोवेंजी का फॉलमेशन वह सैंपली इसमें कुछ नहीं नहीं है ऐसा इसा इस्टा का है एसा इस सिलिकॉण के कौन सब्सक्राइब एलिमेंट है फिस्टीं नंबर शुक्ति या थार्टीं गुरॉप का कौन सा है कार्वन के नीचे इसी कॉन है एक नहीं बताओ फॉर्टीन का ओ कि अपक्यूंकि कार्वन तुम्हारा कैसा टेट्रावालेंट मतलब चारवन बनाएगा तो शार्वन बनाएगा की नहीं तो यानि कि अगर आपने इस किरिक्षिन एसाइओ टूस गरादी एक एसाइग कितने फ्लूरी ले जाएगा तो यहां पर एसाइफ पॉर अलग बनेगा और आपके एक जी ओटू एक कितने एफ को अटाता है दो को तो दो एफ लगेंगे चारो एफ हट जाए ऐसे इसकी अगर दो यह वाले भाई अपने वाले वाई से मिल जाएंगे और तो बेदकल कर देंगे ठीक है बसी ए एक वह तजल दी से बेटा यह एले एक्षिन्स अट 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 ऑट अट अट एख आप अगर इतना हो गया तो पुछ इस की एक्षिन साथ अगर हम एक जी एफ और किरेक्शन करा दें किस्ते बेटा अगर इस की एक्षिन वह तरह दें किस्ते फ़ाइब है और इस की रिशन किस्ट करा दें चल्श करा दें कि नो अगर आप ने एक्षिन एफ ओर दें बनेगा दाएग जी एफ-3 पॉस्टिब बनेगा प्लस आपका एज भी एक जी एफ-फ्वाइब पॉस्टिब पनेगा प्लस आपका पी एफ-6 निगेटिव बनेगा फी एफ-6 मैनस दा रहे लिए इसमिलर्ली यहां पर हो जाएगा क्या हुज जा आपका एगजी-1 है तो हम लोग क्या करते हैं कॉश्चन भी देख लेते हैं कि इतना हो गया यह पूरा आपका चैप्टर फिनिश हो करो इतना जल्दी फिर लोग इसके पॉशन लगा लिए चीक है हो गया बिटा यह सब्सक्राइब अब जल्द इसके कोश्चन देखते हैं इसमें बिटा मुझे आप पता नहीं इस बारे में इसमें में आया देना पड़ता है वह भूलें एक हम क्या है ठीक है बाकिम आपको फूरा डिटेल्स से बता सकते हैं अगर आपको चले अब थोड़ा एंसी क्यों यूज कुछ करेंगे लोग एंसी कि पहला कोशन क्या कहा रहा है बहुत सिंपल साय देहिंगा कौन मता पाएगा के राइब विच आप फॉल्वववविग इनुट गैस दिकूशन के रहा है विच आफ दा फॉल्वव इन प्वड फॉल्वव इन अर्टियस इनार्ट गैस अनर्ट गैस और आर्ट जोंग Autumn Kreatha補़् सब्सक्राइब क्यों आपको दिया हुआ है एक आपको दिया हुआ है जिनौन है आपको रख़ा है क्रिप्टाउन और डी आपको रख़ा है नियों क्लेटराइब करता है इसके साथ कौन से क्लेटरेट का करते हैं अभी हमने आपको कर बाया था कोशन बता बटा आरगन करता है आगन इसमें का ऑप्शन आगन का है इस चिका कैसे बाते कर रहे हो आप लोग आभी देखो यार लुक जा लुक जा एक सिकन्ड़ पूछ रहा है कौन सा करता है इदर आप क्लेटरेट कहां गया यह देखो क्या लिखा हुआ हुआ ही लियम और नियॉन तो नहीं करते हैं इस यह पॉर्मेशन नहीं करते हैं लि देखो अरे बुजिया कैसी बाते करते हो चंग मंगो देखो ही लियम भी नहीं करता क्लेटरेट का फॉर्मेशन नियॉन भी नहीं करता देट मिन बी और सी दराइट आंसर वह वह बी एंड सी ही तो होगा क्योंकि आपका हीलियम नियॉन तो करते ही नहीं है क्लेटरेट का फॉर्मेशन एक एक अंसर देरो तुम लोग अभी बढ़ाया कुश्चन चलो अगला कुश्चन बोले बिटा तो नोट कर लेना ठीक जैसा सही लेकर वैसे करो यह इंपोर्टन यह ला करके दिखा चलो यह तो आसान है कहरा विच और फॉलॉइंग विच और फॉलॉइंग विच और फॉलॉइंग जिनओं है लाइड जिनों है लाइट सिकें और हाइड लिशस और है ब्तो लिइस इंट्रों मिल जाएगा क्या क्या रखा एक तक आपको एक अजी एक कौन थी याट रखा चार बता वह दिखाएं इसे आपके आपके हैं तो आपको देंगे मतलब यह है कि इन में के आपको क्या करना सबकी रिख्शन से करा नहीं है करा के दिखालो वस रिख्शन विद वाटर है सब करा बताओ अभी हम लोग तीन और देख चुके हैं एट वी एट भी बहुत अच्छा मतलब आगर यह कह रहा हो कि अगर आपने एक्जिफ की रिख्शन वाटर से करा दी तो क इन दोनों में मिलेगा बिल्कुल सही बात है और अगर एक्जिफ शिक्स की कराओ तो तो मैं एक्जिफ रिमिलता था याद है यह सर और एच्छ तो मिलने नहीं रहा था तो इसके आप कराएं सकते क्योंकि एक्जिफ सेवन नीगेटिव नहीं होता है ठीक है और जो बचे इन दोनों में मिला है यानि कि आपका अंसर बिल्कुल सही है आपने का अंसर दिया था एंड बी वह सही है कितना सब्सक्राइब नहीं करते हैं यह थोड़ा सा डिफिकल्ट कोश्चन है इसमें पता चलेगा कि तुमने और भाडव निंग पड़ी है नहीं बढ़ी है क्या कोश्चन कह राएं कह रहा है कह रहा है जो में तो जो में टिकल्ट आप जो में ट्रुमेंटिकल्स शेप ऑफ दॉड़ मेंटिकल्स शेप और एक जी एक फाइफ फाइफ पॉसिटिव कॉमा एक जी एफ सिक्स एंड एग जी एफ एट तू निगेटिव रिस्पेक्टिबली आप बताना है तुम्हें ठीक है पहला क्या रहा है कैरा है ट्राइगोण नरं लिए वाइप जिए ऐन है ट्राइगोनल बाइप जिए दूसरी बोला ओक्ताइटर्ल आप एट्राइटर्ट पिश्रे की देवाइइस क्वाइप पेन सब्सक्राइब अगला देखो अगला में बोला है पहला बोला स्कॉायर बेज्ट पिरामिडर इसकॉयर इसकॉयर बेज्ट पिरामिडर दूसरा बोलता है डिस्टॉर्ट इस अगर और तीसरा बोला है डिस्टॉर्ट इन अप्टाइब और सी ऑप्शन देखों क्या कह रहा है यह प्लेनर पेंटागोनल अभी आंसर दिन लग गए यह ऑप्शन प्लेनर पेंटागोनल इन प्र के राएं यह दो सिर्ट कराएं अग्यार इन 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 स्क्वाइड इन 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 anti-prismatic ठीक है और D क्या क्या रहा है पिटा square-based pyramidal based सब्सक्राइब तहां चाहिए अफिर क्यारा आप से स्क्वायर एंटी किस्मिट कि एंटी प्रिज्मेटिक है ना टेक यो टाइम और अब बताऊ आए आए अराम से अप्शन एक रैक्ट है बहुत बच्छे बता रहें अच्छा तहां से रहो जो अप्शन एवंचिका एमिनाख्षी ए रित्विका एप्शन एक रेक्ट तनिश्का रेडमी ऑप्शन 2-1 वर्म इसका सी दीच्छासी ओसी एक मैं कॉमन का द्री एव बी निकिता चलौ हम कहरें अगर हमने बोला था कि यह तो डिफिकल्ट है तो डिफिकल्ट है कितना असान नहीं है जितना तुम सब्सक्राइब कुछ जोटी यह क्या हुता थिए और लोग बेटर ट्राइब करो ट्राइब करो भी यह ट्राइब करो अच्छा पोल कर लिए इस कोश्चन का अंसर पोल करना है बताओ पता से लैक कि कौन क्या कहना चाहरा है कि एक ही आंसर होगा मुल्टिपल आंसर नहीं होंगे घ्राइब पोल में आंसर कुछ और दे रहा हो यहां कुछ और बोला तुम लोग पहली बाद तो सारे बच्चे आंसर करो पोल में ऑप्शन सी करेक्ट अनिश्का होगे ऑप्शन और अब बच्चे ऑप्शन फोर की तरफ जाना लग गए इसा करोगे ट्वेंट्यू बच्चों आंसर दिया पहली बाद तो सारे बच्च कह रहाएं कि पहला साहिए कि निश्क वाला सही ए तीन बच्चे कहा रहे है नहीं खटवाला सही है कि देखो यार हम तुम्ताते हैं तो लोघ्वित पॉजितिव की बाद कर गर्राइब दूसें से सिंगल 머ंट बनाते पांच यानिकी दो और क्योंकि एक पॉजिटिव साइन का मतलब क्या हुआ कि जिनॉन का बिटा जो आठ एक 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 साथ साथ में से पांस तो फ्लोरी ने एक लोन पर बचा इसके बचा इसका मतलब इसका इसका इस्टीरिक नंबर जा निकालो कितना आएगा एक दो तीन चार पांच और एक यह इसके बाद लोड प्यार है अगर यहां पर फ्लोरीन होता है तब तो यह उक्ता है और यह इसके बाद लोड प्यार है ठीक है बताओ है कि नहीं है विच्ण होता हिए विच फिरामियट यहां होगा अगर यहां पर झाली ध्यार परव हिए तो ही आत्मा होती है उप दम्ति तो दिखेंगे नहीं वह एक लग बात पर आपको दिखेंगे नहीं इस वजए से इसक्वाइर बेजड नहीं वटा तो यहां पर पहला क्या तो यह दोनों तो होई नहीं सकते क्यों कि हमारा पहले वाले का आंसर कहा इसक्वाइर बेज्ड बेज्ड अब या तो मारा या तो मारा डी होगा आगे वाले प्र आज आगे वाले आगे वाला कौन साथ ठीक है अब जब यहां पर लिखेंगे एक जी एफ शिक्स चीए तो देखो एक बात फिर से चार पांच और एक योगे चे इसके बाद एक बचा की निए बचा बताओ यह जो रूरी युड़ने के बाद इसके पास लोन पेर भी बच गया डैट मीं अगर आप करोगे तो यानि की फ्लोरी प्लोरी बनाना चाहिए ता सीदी सी बात है अप्टैल क्यों नहीं बनाएग चाहिएंगा तो बड़ यहां पे जिनाओन के पास लोन पे अरु तो नहीं होता तो तो यहां पर एक लोन पेर है तो इस लोन पेर की विज़े से क्या होगा यह कि रेगुलर और रखेंट ने इसकी जो इसकी तॉट्टर ऑप्टाइल होके ना क्या हो जाएगा इसका नाम ता इसका नाम इसका नाम था पिरामिडल इसक्वाइर बेश्ट तो देख लो पहली कौन सी स्कार बेश्ट पिरामिडल दूसरी इस्टॉर्ट डॉक्टाइल है यहां भी इसमें भी और इसमें भी तो अभी हम डिसाइड नहीं कर पाएंगे कौन सब्सक्राइए अब क्या करेंगे तीसरी वाली स्ट्क्च यह बटा पहली थी यह आपको दूसरा हो गया अपतीसरा उठालो इस इस बीच में होता और से चार फ्लोडीन जो है वह एक पिरामिड बनाके उपड़ जोड़े होता है एक दो और एक चार इस को समझ लुए इंपाटंट रिक है इसमें चार फ्लोडीन ऐसे पिरामिड बना के उपड़ जुड़े होता है और यह और आ ऐसा और तो चार फ्लोरी इसके उपपर होते है चार फ्लोरी नीचे होते हैं इसलिए इसको और एक इसकोईर को युब और ऊस यहाँ पर यहां पर क्या ओगा ऐसा करके यह एप करके यह उद्व कि इसनसे पिरामिट cette देखेगा कि व्लस पुरुवस्क्राइब हो पर चाहर नीचे जो हमने भी तुम बना के लिखा है इसे बोलते हैं इस पार इंटी फ्रिजमेटिक तो यहां पर क्या रहा है यहां पर यहां पर यहां पर नहीं भी आते तब भी तुम कर सकते कैपको कैसे क्योंकि यहां होने चाहिए थे आयगा तब तुम बना के लिखा दिखा अगर बाना के महलो तुम नहीं भी पता होती तब भी तो अपना जाया दे क्योंकि यहां पर कहा रहा है कि यहां पर दी यहां पर कहरा वह सॉरी तीसर वाला जो होनकि एक यह आट-थे हुआ है जो आपका बी वाला था वो भी आपका कैसा हो गया गलत हो गया और डी जो है आपका वो आपका सही आंसर हो गया कैसा लगा अच्छा था कोशन यह सो इसका स्क्रेंशाट मारे एक कोशन हो करते हैं पड़ा पड़ा कि अगर यह वाला हो गया तो इसके वाद एक कोशन और यह कितना कोशन है क्या कह रहा है कि आपके 45 में से कम से कम कुछ नहीं कुछ नहीं सब बच्चे कर लेंगे बच्चे वह जो तीस या पच्चेस तीस कोश्चन है ये इन पे फाइट है तुमारी समझेश में वो जो इंपॉर्ट्र थोड़ा धर क्य पार सम्लों एम ओड़ी फोलुइंगी आप दम व१ा पॉलूइंग और कि आपट फॉलूइंग कोव्व 550 सब्सक्राइब पर फॉर इस पिस वन विच इस वन विच इस नोट एक्जिस्टेंट एक्जिस्टेंड टीकर पहला क्या कहा एक्जिएप सिक्स अब तुम आपकेश होता है कि नहीं होता है इस सब्सक्राइब करते हैं फिर हम लोग क्लास को क्या रहा है क्या रहा है क्या रहा है कि आपका जो हीलियम है वह आर्गं से प्रिप्टान देंश के बाद नियुआण दैन इसको जीनोल यह इनकी बिटा अबंडेंस बताइज रही है ठीक है अबंडेंस इन एयर में इनके अबंडेंस यह है ऐसा बोल नहीं ठीक है अच्छा दूसरा आको बताना सही है कि घर दूसरा आपका पुटा आर्गन दिन इसके बाद आपका हो गया देन उसके बाद जिनाव ठीक है इनके बॉयलिंग कोईंट की बारें बात की गई बॉयलिंग पॉइंट पताना सही गलत है और तीसरे क्या कह रहा है कि जो बिटा आपका आपका एकजी एफ टू है और आपका एकजी एफ और आपका एकजी एफ और आपका एकजी एफ टू ठीक है यह इनका मेल्टिंग पॉइंट की बात करी गई है और आपका एकजी एफ गूल इंग का एकजी एसमें कि पूछा गया है इसमें पूछा गया कि एकजी एफ जो है बॉन्ड लेंज बतानी है बॉन्ड लेंग झालो बिटा बता व इसको लेकिशन को करो आपसे इनकरेक्ट नब पूछा किया ध्यान रखना क्योंचन में आप से बोला है कि इनकरेक्टर बता ओ कि करो इसके कई सारे आंसर हो सकते हैं कि यह इसके कई सारे आंसर हो सकते हैं यह इंडी इंडी इंकरेक्ट है अच्छा एक इंड्रक्ट कियों बिटा मोश्ट अबंदेंस कि यह में इन गैसे सबसे ज्यादा गैस कौन से यह में पाई जाती है बिटा वो आपकी अबंडेंट है को या तो यह हमारा बिलकुल ऌंसा निए पूछा तो यह आ या तो बिलकुल साही है दूसरे देखो बॉलिंग ग्रता है तो यह बातु बटा है कि नहीं के सब्सक्राइब जesto की सब translates सब्सक्राइब कर छाएंक का मेल डिक्ष्ब का में तो कम होगा ना तो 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 यह आपका पूछा गया तो आपका पहला और तीसरा जो है एंड सी जो है वह सही है वन्ची का समझ में आ पीटा दीक्षा वन्ची का रित्पिका समझ में आया तो अभी पांचे मिनट और बताओ नया चेप्टर चार्ट करें या फिर हम लोग दें क्लास ही पे और कोशन तो भी मेरे पा होगे तो उसमें फिर एकदम स्टार्टिंग से फ्रेश माइंड चाहिए ठीक है तो चलो फर ऐसा करते हैं कि आज की क्लास में रखेंगे क्योंकि हमारा चैप्टर कर लिए और हाँ ठीक है ठीक है प्रिद्विका हमें एक क्या करते शेशन रखेंगे उसमें आपको बताएं आपके साथ कि अभी में आफिस में हैं तो हम घर निकल जा नहीं तो बिलेट हो जाएंगे और चैप्टर अपना फ्रेश हो चुका है ठीक है यहां पर लिग लोग कंप्लीट कराएं दस बारा साल में बढ़ा कंप्लीट हो गया ठीक है क्योंकि यह पता ही है हमाई तुहाई अच्छा यहीं पर रोकते हैं मिलेंगे ठीक है चलो बाबाए खाना मिने खागे सोजा मज़े करो ठीक है जाओ बाए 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 बीटा